नमस्कार, मैं हूँ शुभम शंखधर। Economicom के ताजा संस्करण में आपका स्वागत है। हर हफ्ते की तरह इस बार भी अर्थात की नई किश्त लेकर Money9 के एडिटर anshuman tiwari जी मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। इस बार अर्थात का शीर्षक क्या है, विषय क्या है, पहले ये बताइए।
शुभम, Economicom के संस्करण में आपका भी स्वागत है और सारे दर्शकों का स्वागत है। पिछली बार हमने जिस पर चर्चा की थी उस पर शुभम आपको बताएँगे कि उस पर कैसी प्रतिक्रियाएँ आप सबकी रहीं और आप सबका बहुत सारा बहुत बहुत आभार। हम इस बार एक नए विषय पर चर्चा करने आए हैं, भारत की शैडो banking को क्या हो रहा है, भारत में कैसे पिछले एक दशक में कर्ज का की पूरी तस्वीर बदली और वो कर्ज की तस्वीर वापस पलट गई है। भारत की शैडो banking, भारत की NBFCs अब किस तरफ जा रहे हैं और ये पूरा का पूरा रीसेट या पूरा का पूरा डिसरप्शन कैसे कैसे आकार ले रहा है और इसका असर आपकी हमारी जेब पर क्या पड़ेगा, उन सारे कारोबारियों पर क्या पड़ेगा जिन्हें bank कर्ज नहीं देते हैं, इसे समझने की हम कोशिश करेंगे।
तो इस हफ्ते चर्चा का विषय है भारत की शैडो banking या कहिए NBFC। बीते हफ्ते हमने चर्चा की थी डॉलर की बादशाहत पर। हमने ये समझने की, जानने की कोशिश की थी कि कैसे आने वाला समय डॉलर का है। आपने इस प्रोग्राम को ज़बरदस्त रिस्पॉन्स दिया, बहुत सारे व्यूज़ आए, बहुत सारे लोगों ने अपने कमेंट्स किए, सवाल पूछे। इन सवालों को हम इस प्रोग्राम में शामिल भी करेंगे। और इस खबर के बाद एक असर भी हुआ। असर ये हुआ कि हमने देखा बीते हफ्ते आईएमएफ ने एसडीआर बास्केट में डॉलर और युआन दोनों मुद्राओं का वेटेज बढ़ा दिया है। ये इस बात पर मोहर लगाता है कि इन दोनों मुद्राओं का मुद्रा बाजार में अगर आप देखें दुनिया भर के तो दबदबा बढ़ा है, प्रभुत्व बढ़ा है। इस एपिसोड पर आप लोगों के काफ़ी सारे जो सवाल आए हैं इनको तो हम इसमें शामिल करेंगे। इसके अलावा क्या होगा, तो पहले अर्थात होगा, इसके बाद सवाल जवाब होंगे, इसके बाद आपकी इनकम की बात होगी। इनकम के सेगमेंट में अंशुमान जी ने एक खास जानकारी आपके लिए जुटाई है और जाते जाते उनसे जानेंगे कि इस बार किस्सों के सिक्के में कौन सी कहानी लिखी है, क्योंकि ये कहानी भी अंशुमान जी हर हफ्ते आपके लिए लिखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं Economicom की यात्रा। इस हफ्ते अंशुमान जी लिख रहे हैं कि भारत में शैडो banking का युग खत्म होने वाला है। जी हाँ, उनका ऐसा दावा है कि भाई NBFC के दिन जो है वो अब पूरे हो चुके हैं। ऐसे कौन से कारण बन रहे हैं सर जो आपको ये संकेत मिल रहे हैं कि शैडो banking का जो एरा है वो अब खत्म होने वाला है?
शुभम, एक हम एक छोटे से संस्मरण से इस बात की शुरुआत करेंगे। एक किस्सा जो कि आप लोगों से बातचीत करने में पता चला। Economicom में, मनी सेंट्रल में हमारा प्रयास रहता है कि आप और हम जो महसूस कर रहे हैं अर्थव्यवस्था में, हमारे आसपास जो घट रहा है उसके डॉट्स हम कनेक्ट करें और आपको उन नीतियों ने उसे उन घटनाक्रमों से जोड़ें जो आपके आसपास घट रहा है पर शायद उसे आप उस तरह से समझ नहीं पा रहे हैं। आ, मुझे मिले राजा मणि। राजा मणि टैक्सी खरीदना चाहते हैं, हैं क्योंकि अब लॉकडाउन ख़त्म हो चुका है, सेल्स शुरू हो रही हैं, लोगों ने ट्रैवल शुरू किया है। उन्हें ये पता है, उनके एक दोस्त हैं महेश बाबू, जिन्होंने चार साल पहले टैक्सी ली थी। महेश बाबू को कोई bank कर्ज देने को तैयार नहीं था क्योंकि उनके पास कोई इनकम का स्रोत नहीं था, कोई पे स्लिप नहीं थी, कोई इनकम टैक्स स्टेटमेंट नहीं था जिसके आधार पर bank उनको कर्ज देता।
नहीं दे रहा था।
तो कर्ज तो उनके लिए महंगा था ही, लेकिन एक finance कंपनी उनको मिल गई। उस finance कंपनी ने जोखिम लेते हुए महेश बाबू को कर्ज दे दिया और उनकी टैक्सी आ गई। टैक्सी चलने लगी, उसके बाद आ गया कोविड का लॉकडाउन। नुकसान तो बहुत हुआ, टैक्सी खड़ी हो गई, कुछ खींचतान कर इधर उधर काम करते रहे, पर महेश बाबू वो बुरा वक्त किसी तरह काट ले गए और टैक्सी बनी रही उनके पास। फिर वापस वो अब टैक्सी लेकर सड़क पर निकल आए हैं, थोड़ा बहुत कारोबार उनको मिलने लगा है। राजामणि को भी bank कर्ज नहीं दे रहा है, क्योंकि राजामणि बैंकेबल नहीं है, राजामणि की साख ऐसी नहीं है कि उनको कोई bank कर्ज दे सके, उनके पास भी कमाई का कोई ठोस जरिया नहीं है। लेकिन जब राजामणि टैक्सी का कर्ज लेने निकले और उन्होंने महेश बाबू वाली finance कंपनी को ढूंढा तो कंपनी नहीं मिली, वो दो साल में वो कंपनी खत्म होकर चली गई।
बंद हो गई,
अब उन्हें कोई bank कर्ज देने को तैयार नहीं है। उनके पास ये विकल्प है कि अगर वो टैक्सी खरीदेंगे तो वो किसी निजी व्यक्ति से कर्ज लेने जाएंगे, किसी मनी लेंडर से कर्ज लेंगे और जो जिसके की ब्याज दरें और जिसकी सूदखोरी की चपेट में वो आएंगे। राजामणि जैसे तमाम लोग जो कोविड के के संकट से निकलने के बाद या तो अपने कारोबार को दोबारा खड़ा करना चाहते हैं या कारोबार को नए सिरे से शुरू करना चाहते हैं, क्योंकि उनकी नौकरियां चली गई हैं, रोजगार चला गया है और उन्हें लगातार उनके कान में स्वरोजगार स्वरोजगार डाला जा रहा है कि आप अपने कारोबार शुरू करिए। उनके लिए ये बड़ा कठिन वक्त शुरू हुआ है। और वो कठिन वक्त इसलिए शुरू हुआ है क्योंकि राजामणि जैसे लोगों की फहरिस्त में बहुत छोटे उद्योग भी शामिल हैं, छोटी छोटी दुकान वाले लोग भी शामिल हैं, गांव में ट्रैक्टर खरीदने वाले लोग भी शामिल हैं, व्यापारी भी शामिल है, एसएमईज भी शामिल है, जिनके लिए आमतौर पर पिछले 10 साल में किसी भी bank ने कर्ज के दरवाजे नहीं खोले, किसी भी bank के दरवाजे की खिड़की पर जाकर उनको कर्ज नहीं मिला। उनके लिए दरवा कर्ज की खिड़की शैडो बैंकिंग में खुलती थी, NBFCs में खुलती थी, जहां जाकर वो कर्ज लेते थे और अपना काम शुरू करते थे। अब इस पूरी शैडो बैंकिंग का युग खत्म हो रहा है और उसकी बहुत सारी सारी चीज़ें 10 साल के भीतर हमने उन बदलावों को देखा है। कानून बदल रहे हैं, कर्ज महंगा हो रहा है, नई तकनीकें भारत की पुरानी पुरानी NBFCs को, नॉन banking finance कंपनीज को आगे आने में रोक रही हैं, क्योंकि नई कंपनियां, अगली पीढ़ी की कंपनियां बाजार में आ चुकी हैं। और भारत की जो काफ़ी विवादित भी थी ये शैडो बैंकिंग, इसमें कई घोटाले भी थे, स्कैम थे, जिन पर हम आगे बात करेंगे। ये पूरा का पूरा पूरी शैडो बैंकिंग क्रांति एक तरह से पीछे जा रही है, खत्म हो रही है और इसके बड़े असर आ, हमारे आ, भारत के कर्ज बाजार पर और कर्ज की मांग पर होंगे। शैडो बैंकिंग को शब्द को आप बार बार सुनेंगे इस चर्चा के बीच में, तो हम स्पष्ट कर दें कि शैडो बैंकिंग से हमारा मतलब NBFC से है, नॉन banking finance कंपनीज से है, यानी वे कंपनियां जिनको रिजर्व bank कर्ज देने की छूट देता है लेकिन जमा जुटाने की छूट नहीं देता, जिन्हें डिपॉजिट लेने की छूट नहीं होती। अब ये कंपनियां कर्ज देने के लिए पैसा कहां से लाती थी शुभम?
ये कहानी थोड़ी दिलचस्प और पेचीदा है, क्योंकि इसी कहानी में इनके उत्थान और पतन का इतिहास छिपा हुआ है।
इतिहास छुपा है,
इनका पैसा, ये पैसा कैसे लाती थी और पैसा, और उसको आगे कैसे बांटती थी, इसी यही चक्र टूटने के कारण या यही चीजें गड़बड़ होने के कारण इनका इन जहां से खड़ी थी और वहां से उसके बाद इनका पतन शुरू हुआ था।
शुरू हुआ। बिल्कुल, तो अंशुमान जी ने इस इंट्रो में आप ऐसे समझ लीजिए आज के अर्थात की ज़मीन तैयार कर दी। अब इस ज़मीन पर हम आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि अगर शैडो बैंकिंग का युग खत्म होने वाला है तो सबसे पहले ये समझते हैं इसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी। सर ये आई कहाँ से, इनका उदय कहाँ से हुआ था?
दुनिया के किसी भी वित्तीय बाजार के इतिहास में, banking के इतिहास में ऐसा दौर बहुत कम आया है। और चूंकि भारत का 2010 के बाद से लेकर और 2022 तक का समय इतना घटना बहुल है कि भारत के पूरे finance और क्रेडिट मार्केट में जो स्ट्रक्चरल चेंजेस आए उन्हें बहुत कायदे से नीतिगत स्तर पर ना तो समझा गया ना उन पर चर्चा की गई। लेकिन इतनी तेजी से किसी भी देश के का क्रेडिट finance का स्पेस पूरी तरह बदल जाए ऐसा बहुत कम हुआ। और जब आप आज 2022 के मध्य में खड़े होकर 10 साल पीछे की banking और भारत के कर्ज के स्पेस को देखते हैं तो आपको को बहुत सारी चीजें चौंकाती हैं कि ऐसा कैसे हुआ और हम कहां आके खड़े हुए। 2010 तक भारत में NBFC नाम की ज़्यादा चीज़ें नहीं थी। 2010 की शुरुआत तक भारत में कुछ थोड़ी NBFC कंपनियां थीं, बाकी आ, स्पेस बैंकों के पास था। 2012 के तक भारत का banking ढांचा लड़खड़ाने लगा था। भारत के banking ढांचे में कई सारी समस्याएं शुरू हो गई थी। हमें याद होगा कि वही वो दौर था जब एनपीएस बढ़ना शुरू हुए थे। उस समय एक शब्द बार बार इस्तेमाल किया जाता था जिसे ट्विन बैलेंस शीट प्रॉब्लम कहा जाता था। यानी ट्विन बैलेंस शीट का मतलब बैंकों की बैलेंस शीट और उनसे कर्ज लेने वाली कंपनियों की बैलेंस शीट।
बैलेंस शीट दोनों में दिक्कत।
कंपनियों को काफी कर्ज दिए गए थे शुरुआती दौर में। अर्थव्यवस्था में 2008 के बाद हल्की गिरावट और मंदी आई थी। इंफ्रास्ट्रक्चर में काफी एक्सपोजर था, बिजली सेक्टर में काफी एक्सपोजर था, टेलीकॉम सेक्टर में कंपनियां डूब रही थी। कुल मिलाकर भारतीय बैंकों ने जिन बड़े दिग्गजों को, बड़े उद्योगों को कर्ज दिया था वो वापस चुका नहीं पा रहे थे। वो संकट या वो कांटे हम आज तक आईबीसी के जरिए ढूंढ ढूंढ कर निकाल रहे हैं और उन डिफॉल्टर्स की लिस्ट से पिछले दस साल में हम कई बार अलग अलग तरीके की के, के बदलाव चुन चुके हैं।
निकाल रहे हैं
वही सारे किस्से, वही सारी बकायदारियां अभी तक एनसीएलटी में या आईबीसी में चल रही हैं। हुआ यह था कि 2010-11 के बाद 12-13 तक बैंकों का कर्ज फंसने लगा था, उनके एनपीए रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गए थे। आ, 2014 तक ये हालत इतनी गंभीर हो गई कि बैंकों, banking सिस्टम में टोटल एनपीए में एनपीए का अनुपात उनके कुल कुल कर्ज के अनुपात में दोगुना हो गया।
दो
यानी बैंकों ने जितना कर्ज दे रखा था, फंसे हुए कर्ज उसके का अनुपात जो 10 साल पहले था उससे दोगुना हो गया हो गया। 2012-13 का वो दौर था जब भारत में शैडो बैंकिंग का उदय होता है, जब भारत में नॉन banking finance कंपनियां अचानक एक धमाके के साथ अवतार की तरीके से से बाजार में आती हैं। आ, एकदम तेजी से कई सारे औद्योगिक घराने, कई कंपनियां, कई सारे नए लोग कर्ज बांटने के, के business में आगे आ गए और आकर बैंकों के आगे खड़े हो गए। यानी bank कर्ज बांटने की प्रक्रिया से पीछे खिसक गए और नॉन banking finance कंपनियां आगे आ गई। उद्योगों को, उपभोक्ताओं को, छोटे कारोबारियों को, आ, को बिजनेसेस को, सर्विसेज को कर्ज बांटने की कमान इन लोगों ने संभाल ली। यह था भारत की शैडो बैंकिंग का उदय, जो भारत की banking के 2010 से लेकर 2020 तक चले, 2019 तक चले हुए संकट की वजह से निकला था।
निकला था बिल्कुल। भारत में शैडो बैंकिंग का उदय कब हुआ? 2013-14 की बात है जब भारत में शैडो बैंकिंग आई। अब सर आपने कहा कि इन्होंने कर्ज देने की कमान संभाल ली। कर्ज तब देंगे जब पैसा आएगा। पैसा आप ये कह रहे हैं इन्हें जमा जुटाने की छूट नहीं थी, फिर पैसा देता कौन था?
और यही भारत का वो दिलचस्प शैडो बैंकिंग मॉडल था जिस पे 2010-11 से लेकर 12 से 14 से लेकर लगातार सवाल उठते रहे। बहुत सारे लोगों ने सवाल उठाए कि ये ये मॉडल सर्वाइव कैसे करेगा, सस्टेन कैसे करेगा। और हमें यह समझना पड़ेगा कि भारत के रेगुलेटर्स का रेगुलेटर्स ने दूर की अगर सोची होती तो शायद हम इस समस्या में नहीं फंसे होते। और ये भारत के शैडो बैंकिंग के उत्थान और पतन की कहानी में भारत की फिनेंशियल मार्केट की जो लॉन्ग टर्म प्लानिंग है उसकी कई सारी दरारें और चूक दिखाई देती हैं। भारत की NBFC को को बैंकों से बैंकों की तरह बचत लेने की छूट नहीं थी, कर्ज देने की छूट थी और कर्ज देने के लिए उनको प्रोत्साहित किया जा रहा था आगे बढ़कर कर्ज दें।
नहीं थी,
तो ये करते क्या थी, इन्हें कर्ज बांटने के लिए भारत के सरकारी बैंकों और निजी बैंकों से पैसा मिलता था। यानी जो मूल काम था भारत के बैंकों का क्रेडिट देना, वो काम उन्होंने इन्हें फ्रेंचाइज कर दिया था, उन्हें इन्हें दे दिया था कि आप जाकर लोगों को कर्ज बांटिए।
दे दिया
bank इन्हें सीधा कर्ज देते थे और इसके अलावा NBFC को बॉन्ड जारी करने की छूट थी, जिन बॉन्ड्स में bank निवेश करते थे। और इसीलिए हमने एस bank से रिलेटेड 81 बॉन्ड्स के जो पुराने किस्से, जो लोग इस प्रक्रिया को करीब से फॉलो कर रहे हैं उन्होंने वो वो दौर देखा होगा, आ, आ, उसकी याद होगी कि NBFC के बॉन्ड्स में निवेश और उसके बाद उनमें पैसा फंस जाने के, के घटनाक्रम होते, जिस पर हम आगे थोड़ी चर्चा करेंगे। bank चूंकि एनपीए में फंसे हुए थे, वो नया कर्ज देना रोक रहे थे। 2014 में ब्याज दरें भी कम होना शुरू हो गई थी, बाजार में पूंजी भी थी, नोटबंदी के कारण बैंकों के पास काफी बचत भी मौजूद थी, पर उनको कर्ज देने की सुविधा छूट नहीं थी क्योंकि एनपीए के नियम उनके हाथ हाथ बांधे हुए थे। दूसरी चीज तरफ 2012 से 2017 के बीच म्यूचुअल फंड्स के पास आम लोगों की बचतें काफी पहुंचने लगी थी, क्योंकि आ, हमने देखा कि उस समय कई एसेट मैनेजमेंट कंपनियां आई, आ, जो एयूएम थे म्यूचुअल फंड्स के पास एक साथ पहुंचना शुरू हुए।
पहुंचने लगी नहीं, बिल्कुल
तो बाजार में बैंकों के खजानों में भी, म्यूचुअल फंड के खजानों में पैसा तो मौजूद था, पर वो कर्ज नहीं दे रहे थे नियमों के कारण, और वो पैसा धीमे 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 घूमकर NBFCs के पास पहुंचने लगा।
नहीं
म्यूचुअल फंड्स के पास 2012 से 17 के बीच शुभम जो एसेट अंडर मैनेजमेंट था, यानी जिसको निवेश धन हम कहें उपलब्ध के लिए, वो 22% की सालाना दर से बढ़ रहा था।
bank की ये म्यूचुअल फंड की जो बचतें थीं, जहां पैसा रखा था, वो भारत के एनबीएफसीज को कर्ज देने में इस्तेमाल हुआ। उन्हें सीधा कर्ज भी दिया गया और उनके बॉन्ड, बॉन्ड में निवेश भी किया गया।
निवेश भी किया गया। बिल्कुल सर, ये हो गया पैसा कहाँ से आया? म्यूचुअल फंड से आया, सरकारों से आया, प्राइवेट बैंकों से आया, सरकारी बैंकों से आया, प्राइवेट, ये तो आ गया पैसा। अब जब ये कर्ज देने निकले तो कर्ज के बाजार में इनका दखल कितना बढ़ गया?
और यही, जिस, यही भारत के क्रेडिट मार्केट का एक, एक किस्म का, का सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट था कि जिन बैंकों को भारत में इस बात के लिए क्रिएट किया गया, तैयार किया गया, लाइसेंस दिए गए कि वो कर्ज बांटेंगे, उन्होंने कर्ज बांटने वाली गाड़ी की पायलट सीट छोड़ दी। कर्ज उड़ाने वाले जहाज की पिछली सीट पर वो आकर बैठ गए और वो एनबीएफसी के फिनांसर हो गए और कर्ज बांटने लगी शैडो बैंकिंग। भारत की मेन स्ट्रीम बैंकिंग इन्हें पीछे से पैसा दे रही थी। इस समय तक 2012-13 तक भारत में आमतौर पर 10 से 11 अलग-अलग तरीके की एनबीएफसी बनकर खड़ी हो गई थी। हाउसिंग फाइनेंस एनबीएफसी अलग थी, ऑटो फाइनेंस एनबीएफसी अलग थी, माइक्रो फाइनेंस एनबीएफसी अलग थी और हमने पूरा का पूरा क्रेडिट का एक नया किस्म का बाजार इवाल्व होते देखा। और तब उसकी तारीफ में इतने कसीदे काढ़े गए, इतनी सारी चीज़ें लिखी गई उस दौरा, दौरान की भारत की, की, की क्रेडिट मार्केट में एक बड़ा रिवोल्यूशन था। रिवोल्यूशन जाहिर तौर पर था, पर उस क्रांति की जमीन उतनी मजबूत नहीं थी।
मजबूत नहीं थी,
आंकड़े बताते हैं रिजर्व bank के, जो हमें, आ, हम, हमारे लिए जानना जरूरी है कि 2014 से 2017 तक कुल क्रेडिट में बैंकों का हिस्सा बासठ फीसदी से घटकर पैंतीस फीसदी रह गया। 2014 में भारत के टोटल क्रेडिट सप्लाई में bank 62% के हिस्सेदार थे, 2017 में वो घटकर 35% पर आ गए। जबकि 2013 से 2017 के बीच एनबीएफसी का सालाना क्रेडिट डिसबर्समेंट तेरह दशमलव एक फीसदी की गति से और 2017 से 2019 तक, यानी कोविड का झटका आने तक या कोविड की मार आने तक, करीब करीब चौबीस फीसदी, तेईस से चौबीस फीसदी की सालाना रफ्तार से बढ़ रहा था। 2018-19 में रिजर्व bank के आंकड़े बताते हैं कि वाणिज्यिक कर्ज में, कमर्शियल क्रेडिट में, खासतौर पर उद्योगों को कर्ज में एनबीएफसी लगभग बैंकों के बराबर आकर खड़े हो गए थे। जितना पैसा बैंकों से जा रहा था उतना ही कमर्शियल क्रेडिट एनबीएफसी से जाना शुरू हो गया था।
दे रही थी,
2020 की पहली छमाही में जब हम कोविड के आ, का झटका देख रहे थे, उस समय शैडो बैंकिंग का कुल आ, जो क्रेडिट डिस्ट्रीब्यूशन था वो 23 लाख करोड़ से ऊपर निकल चुका था। और ये चीज हम अब समझ सकते हैं शुभम, जब हम पीछे पलट कर देखते हैं और हमको लगता है कि कितना बड़ा बदलाव था कि भारत की मुख्य धारा के bank मेन स्ट्रीम बैंकिंग कर्ज, कर्ज मार्केट से पीछे निकल गई थी और उसकी जगह जो शैडो बैंकिंग थी वो कर्ज मार्केट में आगे आ गई थी।
आ गई थी। और यही था शिखर, यही था वो बिंदु जहां से एनबीएफसी ने लिया यू टर्न। क्योंकि अंशुमान जी आगे लिख रहे हैं कि 2018 में शैडो बैंकिंग का लीमन मोमेंट आ गया, लीमन का मौका आ गया। सर ऐसा क्या हुआ, क्यों हुआ?
अगर भारत के आ, मतलब शैडो बैंकिंग स्पेस का कोई लीमन कहा जा सकता है तो वो लीमन था दो बड़े घोटाले आईएलएफएस और दीवान हाउसिंग। दीवान हाउसिंग छोटा और आईएलएफएस।
देवानंद
आईएलएफएस का डूब डूबना भारत के के शैडो बैंकिंग के इतिहास का लीमन मूवमेंट था। और कितनी छोटी चली ये क्रांति 2014 से शुरू हुई और 2018-19 तक चार साल के अंदर इतना कुछ हो गया भारत के रेगुलेटर्स की आंख के नीचे कि उनको समझ में नहीं आया कि क्या हो रहा है। और आगे हम देखेंगे कि उसका असर हमें हमें कहाँ झेलना पड़ा। आ, कर्ज बढ़ाने और कर्ज बांटने की एनबीएफसी के जरिए जो होड़ चली उसने उसने कैसे इस पूरे सिस्टम को हिलाया वो हम आगे समझने की कोशिश करेंगे। हुआ ये कि 2018 में जैसे अमेरिका में लीमन ब्रदर्स का कोलैप्स हुआ और उसके बाद एकदम क्रेडिट मार्केट कोलैप्स होना शुरू हुआ, भारत की शैडो बैंकिंग जैसे साइकिल स्टैंड पर साइकिलें खड़ी होती वैसा गिरना शुरू हो गई एक के बाद एक।
गिरती चली गई,
और अगर आप थोड़ा गूगल करके देखें और 2017 18 के बाद 2020 की सुर्खियां देखें तो हर तीसरे दिन चौथे दिन भारत में भारत की एनबीएफसी के बारे में कोई डराने वाली, कोई चौंकाने वाली, उन्हें डुबाने वाली कोई खबर हमारे पास आती थी। भारत की एनबीएफसी क्या कर रही थी? भारत की एनबीएफसी कर्ज बांट रही थी और उन्हें सिक्योरिटीज में बदलकर बैंकों को और म्यूचुअल फंड्स को बेच रही थी। ये लगभग वैसा ही था करीब करीब जैसा कि हमने मॉर्गेज क्राइसिस में देखा था अमेरिका में।
बेच रही
बाजार में पूंजी सस्ती थी, एनबीएफसी उन लोगों को कर्ज देते थे जिनसे वो ज्यादा कर्ज वसूल सकते थे, तो आर्बिट्राज अच्छा था। बैंक और म्यूचुअल फंड उनके बांड में पैसा लगा रहे थे, यानी भारत की एनबीएफसी शॉर्ट टर्म क्रेडिट लेकर उसे लॉन्ग टर्म के लिए दे रही थी।
दे रही थी,
उनके बॉन्ड में जो पैसा आ रहा था वो दो तीन साल चार साल का था, पर जो क्रेडिट दे रहे थे वो लंबा था, आठ सौ साल का, नौ दस साल का था। अब लिया गया कर्ज सस्ता था और बांटा गया कर्ज महंगा था।
महंगा था,
सामान्य तौर पर एनबीएफसी उनको कर्ज दे रही थी जिन्हें बैंक कर्ज लेने लायक नहीं मानते थे। इस बीच इकोनॉमी में स्ट्रक्चरल रिसेशन प्रवेश कर चुकी थी, क्योंकि पहले तो नोटबंदी हुई, फिर जीएसटी हुई और बहुत सारे डिसरप्शन आ चुके थे। एनबीएफसी के कर्ज की किश्तें टूटना शुरू हुई। कई जगह हमने देखा कि कम कि एनबीएफसी को पैसा मिलने में दिक्कत आई या उनकी रिकवरी में दिक्कत आनी शुरू हुई। एनबीएफसी के कर्ज का सिक्योरिटाइजेशन 2018 में एक दशमलव निन्यानवे लाख करोड़ तक पहुंच गया था, यानी जो उन्होंने डेट दिया था और उसके बदले जो बॉन्ड जारी करके जो पैसा जुटाया था वो करीब दो लाख करोड़ रुपए के आसपास पहुंच गया था। लेकिन तब तक इनका पूरा business मॉडल फटने लगा था, गिरने ढहने लगा था। तो सबसे पहले डूबी दीवान हाउसिंग, जहां तीन हज़ार करोड़ का कर्ज घोटाला हुआ, आ, आ, प्रचलित किस्सा है। उसके बाद फिर एनबीएफसी की लीमन, जिसको हम आईएलएनएफएस कहते हैं, उसका पतन हुआ। और इसके तत्काल बाद हमने वो स्पाइरल इफेक्ट देखा, जिस इफेक्ट के कारण इन एनबीएफसी को जो कर्ज देने वाले बैंक थे, इनको कर्ज देने वाले म्यूचुअल फंड थे, वो क्राइसिस में आ गए। 2014 के बाद जो कर्ज की सप्लाई थी आ, बाजार में शुभम, उनमें एनबीएफसी का हिस्सा काफी बड़ा था। और चूंकि सर भरपूर कर्ज बांटने का पूरा सरकारी अभियान एनबीएफसी की पीठ पर केंद्रित था, इसलिए आपको याद होगा कि जब एनबीएफसी डूबने लगी तो सरकार ने इन्हें बेल आउट देने की कोशिश की। तीन चार अलग अलग पैकेज आए, बैंकों से कहा गया कि एनबीएफसी को हर तरह से मदद की जाए, उनके बॉन्ड में इन्वेस्टमेंट किया जाए, कहा गया अच्छी एनबीएफसी को मदद दी जाए जिससे कि कर्ज की सप्लाई, बाजार में क्रेडिट की सप्लाई नहीं रुके। लेकिन bank इस पूरे किस हिस्से में अपनी उंगलियां क्या हाथ तक पूरे जला चुके थे, उनके पैसे वैसे ही डूब रहे थे म्यूचुअल फंड के। तो उन्होंने इन पैकेजों के बाद भी एनबीएफसीज को लेकर रिजर्व bank की तरफ देखना शुरू किया कि पहले रिजर्व bank तो ये बताए कि ये जो एनबीएफसीज हैं कितनी ट्रांसपेरेंट हैं, इनको चलाए रखना ज़रूरी है कि नहीं है। और यहीं से भारत की शैडो बैंकिंग का अस्त शुरू हो गया और ये सूर्य डूबने लगा, क्योंकि शैडो बैंकिंग को लेकर रिजर्व bank ने अपने नियमों में बड़ा बदलाव उसी समय से शुरू कर दिया था।
शुरू हो गया। तो सर, इस लीमैन मौके के बाद ये बड़ा संकट आया, इस संकट से सुधार कौन से निकले, बदला क्या NBFCs के लिए?
शुभम, 2018 के बाद भारत के एनबीएफसी स्पेस में भूचाल आ गया, एक तरह से भूकंप आ गया आईएलएफएस की गिरने के बाद। तीन बड़े बदलाव आए जो समझना जरूरी है और जिससे हम ये समझ सकते हैं, वापस हम याद करते हैं राजामणि को या महेश बाबू को, उन तीन बदलावों से हम समझ सकते हैं कि राजामणि को आने वाले समय में कर्ज मिलना क्यों मुश्किल होगा और इस समय राजामणि की कार को फाइनेंस करने वाला वाले लोग क्यों नहीं मिल रहा और बैंक उन्हें कर्ज क्यों नहीं दे रहा है।
कर क्यों मुश्किल है, मिल रहे हैं,
जैसे ही आईएलएफएस डूबी वैसे ही रिजर्व bank को, भारत के रेगुलेटर्स को दिखाई पड़ा कि ये सब तो कुछ अजीब सा काम हो रहा था, तो ट्रांसपेरेंसी नहीं थी, बाजार से कर्ज लेके आगे बांटा जा रहा था, जो अन, इन, बहुत सारा अनसिक्योर्ड क्रेडिट भी था जो बाजार में दिया गया था। तो रिजर्व bank ने शैडो बैंकिंग के पूरे नियम बदल दिए। नियमों में बदलाव कई क्रम में आया। अठारह, 2018 के बाद पहली शुरुआत हुई, फिर 19 हुआ, फिर 20 हुआ और अभी तक वो बदलाव जारी है। अभी तक क्रमशः रिजर्व bank नियम बदल रहा है।
जारी है,
मोटे तौर पर तीन चार बड़े नियम बदले गए जिनसे एनबीएफसी का पूरा चेहरा बदल गया। सबसे बड़ा बदलाव यह था कि एनबीएफसी को बैंकों की तरह अपनी क्राइसिस के लिए रिजर्व बनाने पड़ेंगे कि यदि उनका bank डूब, उनका पैसा डूबता है, संकट में आते हैं तो उनके पास एक फंड रिजर्व होना चाहिए। इन्हें कर्ज फंसता है तो इन्हें पीसीए जैसे नियमों में बांधा जाएगा, जैसे कि बैंकों को बांधा जाता था। इस पूरी प्रक्रिया में केवल बड़ी एनबीएफसी से बच सकती थी जिनके पीठ पर कोई बड़ा औद्योगिक घराना खड़ा हो, जो लंबा रिस्क ले सके, जिनके पास छोटी पूंजी थी उनके लिए इतने बड़े रिजर्व बनाना, इस रिस्क को मैनेज करना उनके लिए संभव नहीं था।
ले सकें,
यानी एक तरह से शैडो बैंकिंग को मेन स्ट्रीम बैंकिंग के बराबर नियमों में बांध दिया गया। अब आप यहां सवाल पूछेंगे कि फिर जब यही करना था तो शैडो बैंकिंग की जरूरत क्या थी, क्या थी?
जरूरत क्या थी?
ये सवाल स्वाभाविक सी बात है कि चार साल के भीतर सरकार को समझ में आया या नियामकों को यह क्यों समझ में आया कि शैडो बैंकिंग नहीं चल सकती, पर यह हुआ हमारे सामने देखते हुए।
सही बात है,
बाद में यह कहा गया कि नहीं, एनबीएफसी और bank के बीच में शर्तों में, नियमों में कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं रहेगा, उन्हें वैसे ही रेगुलेटरी नियम मानने पड़ेंगे जैसे रेगुलेटरी नियम बैंकों के लिए। दूसरा भूचाल आया एनबीएफसी के आ, की दुनिया में टेक्नोलॉजी से। जब तक एनबीएफसी 2018 के बाद अपने संकट से उबरती, अपनी क्राइसिस, अपने बकाया कर्जों का भुगतान करती, बंद करती, डूबती, आरबीआई के रूल्स को, रेगुलेशंस को समझ पाती, उससे पहले फिनटेक आ गया। फिनटेक ने नई तरीके की वित्तीय सेवाएं जारी कर दी। एनबीएफसी केवल कर्ज बांटने के काम में लगे हुए थे। फिनटेक ने बहुत सारे payment wallet, e commerce, UPI, online payment, नए तरीके की फाइनेंशियल सर्विसेज का पूरा पोर्टफोलियो क्रिएट कर लिया और वो पोर्टफोलियो पकड़ने में सरकारी bank और निजी bank आगे निकल गए।
हम्म।
हमने देखा कि पिछले आ, पिछले चार पांच सालों में जो भारत के सरकारी और निजी bank थे उन्होंने फिनटेक को तेजी से अपनाया, अलग अलग तरीके के एग्रीमेंट किए, नए तरीके की सेवाएं देना देना शुरू की।
एनबीएफसी तब तक एक तो संकट में थी, फिर कर्ज के कारोबार में लगी थी, वो इस होड़ में काफ़ी पीछे रह गई कहीं, जबकि फिनटेक सर्विसेज में आने वाले bank या कंपनियां उससे आगे निकल गए।
पीछे
और तीसरा और सबसे बड़ा और निर्णायक भूचाल अगर आप कहें भारत के शैडो बैंकिंग स्पेस में आया, वो ये आया कि एनबीएफसी का जन्म सस्ते कर्ज के दौर में हुआ था। वो दौर ब्याज दरों में कमी का था और जो आर्बिट्राज था, वो जो फाइनेंशियल सिस्टम का आर्बिट्राज होता है, सस्ता कर्ज उठाना और महंगा कर्ज बांटना, एनबीएफसी का कुल business मॉडल इस आर्बिट्राज पे चलता था।
दे देना,
वो आर्बिट्राज खत्म होना शुरू हो गया क्योंकि ब्याज दरों में बढ़ोतरी शुरू हुई। तो आज जब हम खड़े हैं तो ब्याज दरें महंगी होनी शुरू हुई। तो पहले तो दो साल निकल गए कोविड के संकट के दौरान जब भारत में कोई क्रेडिट गतिविधि हुई नहीं, और जब उस क्रेडिट गतिविधि के बाद आंखें खोली एनबीएफसीज ने, तब उन्हें दिखाई दिया कि ब्याज दरों में बढ़ोतरी का दौर शुरू हो चुका। अब कर्ज महंगा होने के बाद एनबीएफसीज के लिए फंड की कॉस्ट में और ज़्यादा बढ़ोतरी हो रही है, उनकी क्रेडिट प्रोफाइलिंग में चेंज आ रहा है और इसलिए उन्हें चुनौती महसूस हो रही है।
बढ़ोतरी
उन्हें कम, उन्हें आ, उनकी साख तय करने वाली कंपनियां कंपनियां और ज़्यादा सख्त नियम बना रही हैं। कर्ज महंगा हो रहा है इसलिए उनकी तरफ से दिया जाने वाला कर्ज और ज़्यादा महंगा होगा होगा और उसके लेनदार बाजार में नहीं मिलेंगे। और इसलिए 4 अप्रैल का दिन कई मायनों में शुभम भारत की एनबीएफसी सिस्टम के लिए, शैडो बैंकिंग के लिए के लिए एक और निर्णायक दिन था। जैसे कि हमने 2018 में लीमैन के संकट को देखा, 4 अप्रैल अप्रैल के दिन भारतीय वित्तीय बाजार में बड़ी करवट आई। एचडीएफसी और एचडीएफसी बैंक का मर्जर हो गया, यानी देश की सबसे बड़ी एनबीएफसी, हाउसिंग फाइनेंस एनबीएफसी का विलय विलय एक मुख्य धारा के bank में हो गया, यानी उसकी शैडो बैंकिंग, उसकी छाया उसके मुख्य bank के भीतर आकर समा गई, उसमें बैठ गई।
bank में
अब ये जो सबसे बड़ी एनबीएफसी थी, इसके ये विलय भी बहुत सारी मंजूरी में फंसा हुआ है, बहुत सारी उलझनों में फंसा हुआ है, लेकिन बाजार ने एक तरह से समझ लिया था कि जब एनबीएफसी और bank में कोई बड़ा फर्क नहीं बचा है नियम और कानूनों में, में वो उसी तरीके के समान नियमों में काम करेंगे, तो फिर दो का क्या फायदा, एक ही।
एक ही सही है,
तो या तो अब विकल्प यह है कि बड़ी एनबीएफसी या तो बैंकों के लाइसेंस लेकर बैंकों में बदल जाएं, या वो किसी bank की गोद में जाकर बैठ जाएं, किसी bank में शामिल हो जाएं।
बैठ जाए।
और अब हम भारत के एनबीएफसी स्पेस में, शैडो बैंकिंग स्पेस में इस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं और इसका असर हमें दिखाई देगा कि भारत में, में नॉन banking फाइनेंस कंपनियों की संख्या न्यूनतम मिनिमम रह जाएगी, कुछ ही कंपनियां रह जाएंगी जो एज गुड एज banks होंगी होंगी जो एक तरीके से बैंकों जैसी ही हो, होने की संभावना है।
सर फिर एक आखिरी सवाल कि अगर शैडो बैंकिंग होगी नहीं, अगर ये एनबीएफसी होंगी नहीं, तो कर्ज की फिर दुनिया कैसे बदल जाएगी? क्योंकि पायलट सीट पर तो ये आ गई थी,
हाँ, कर्ज के बाजार बाजार में दो बड़े बदलाव दिख रहे हैं। पहली चीज तो ये कि कर्ज अब आमतौर पर महंगा होगा, महंगा होना शुरू ही हो गया है, हम लगातार देख ही रहे हैं, एमसीएलआर बढ़ा है बढ़ा है।
होना शुरू हो गया,
और दूसरा ये कि कर्ज देने वाले कम हो जाएंगे बाजार में। पहले कर्ज देने वालों वालों की संख्या दो तीन अलग अलग थी, माइक्रो finance वाले अलग कर्ज दे रहे थे, एनबीएफसी अलग कर्ज दे रही थी, bank अलग कर्ज दे रहे थे। bank थोड़े अच्छी साख वाले बारोअर्स को कर्ज देते थे, एनबीएफसी थोड़े बड़े लेकिन कमजोर साख वालों को कर्ज देती थी, और माइक्रो finance वाले बहुत ज़्यादा रिस्क लेते थे और बिल्कुल नॉन बैंकेबल लोगों को कर्ज देते थे, और कर्ज लेकिन बहुत महंगा होता था।
थोड़ा रिस्क लेके लेकिन महंगा।
उस हिसाब से bank को कर्ज सस्ता था, एनबीएफसी का उससे थोड़ा महंगा था और माइक्रो finance का का के कर्ज की दर सबसे ज़्यादा महंगी थी और इस बात पर निर्भर करता था कि आपकी क्रेडिट प्रोफाइल किस आधार पर है। तो अब कर्ज महंगा होने से ये जो आर्बिट्राज था ये पूरी प्रक्रिया खत्म हो गई। तो एक तो कर्ज महंगा हुआ और महंगे कर्ज के कारण कर्ज के लेनदार कम होंगे, क्योंकि अब अगर आपको 10 या 11 परसेंट के लिए कर्ज लेना है कारोबारी तौर पर पर तो आपके business में में 20 परसेंट का, का रिटर्न तो होना ही चाहिए।
कम
जब तक आपके पास 20 परसेंट का रिटर्न नहीं तब तक 12 परसेंट का कर्ज आप चुकाएंगे कैसे, बाकी खर्चे निकाल कर।
कैसे चुकाएंगे?
ये बेसिक चीज़ है जो NBFC के या भारत के बैंकों को समझ में आ रही है। दूसरा एक और चीज कि भारत का एक बहुत बड़ा तबका बैंकों से कर्ज नहीं ले पाएगा क्योंकि उसके पास बहुत मजबूत business मॉडल नहीं है जिसको वो दिखा सके, और bank उनके साथ ज़्यादा जोखिम अब नहीं लेंगे क्योंकि वो कई बार अपने हाथ जला चुके हैं।
नहीं होगा,
और इसलिए अगर आप कोविड के दौरान शुभम देखें कि कोविड के मॉरिटोरियम के बाद जब बैंकों को ये छूट दी गई कामत कमेटी की तरफ से कि वो कि वो अपनी क्षमता के हिसाब से, अपनी समझ के हिसाब से कर्ज की रिस्ट्रक्चरिंग करें, पुनर्गठन करें, उस दौरान बैंकों ने सिर्फ उन्हीं कर्जों का पुनर्गठन किया जिन कंपनियों के business मॉडल्स अच्छे थे, जिनकी साख अच्छी थी। उन्होंने उन कंपनियों के या उन कर्जदारों के कर्ज का पुनर्गठन करने से मना कर दिया जिनके भविष्य पर उन्हें आश्वस्ति नहीं थी। और ये बात इस बात को साबित करती है कि भारत के क्रेडिट मार्केट में अब क्रेडिट का फ्लो भी कम होगा और क्रेडिट के लिए आ, के लिए जो बैंकेबल लोग हैं उनकी उनके लिए जो नॉन बैंकेबल लोग हैं जिनके पास बैंकों के पास कर्ज लेने की क्षमता नहीं, उन्हें कर्ज देने वाले भी कम बचेंगे। अंतिम बात जो समझना जरूरी है कि चीज़ हमें लाकर कहाँ छोड़ रही है, और ये भारत के रेगुलेटरी चैलेंज चैलेंज का इशू सबसे बड़ा इशू है कि भारत के नियामक 2014-2015 में भारत में NBFC क्रांति का झंडा लिए हुए थे। वही नियामक पाँच साल बाद भारत में NBFC को, को भारत की सबसे बड़ी समस्या की जड़ मान रहे हैं, सारे नियम बदल कर उन्हें दूसरी तरफ पहुंचा रहे हैं। इसका पूरा ओवरऑल असर हमारे भारत की अर्थव्यवस्था पर कहाँ पड़ा और इससे हम आगे भविष्य में क्या देख सकते हैं, जो समझना हमारे लिए ज़रूरी है। भारत इस समय करीब तीन ट्रिलियन डॉलर के आसपास की अर्थव्यवस्था है, जिसमें कर्ज का हिस्सा 1.6 ट्रिलियन डॉलर है, यानी तो ओवरऑल तीन ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था में करीब 1.6 ट्रिलियन डॉलर का कर्ज है। bank कर्ज और जीडीपी का अनुपात करीब छप्पन फीसदी है, कॉर्पोरेट कर्ज और जीडीपी का अनुपात लगभग नब्बे फीसदी है, जो अभी मौजूदा आंकड़ा है। विकसित देशों में प्राइवेट कर्ज टू जीडीपी का अनुपात 200 परसेंट है। जब आप जीडीपी के से दो गुना कर्ज मार्केट में फ्लो करते हैं तब आपकी इकोनॉमी में तेज ग्रोथ आती है। स्टेट bank ने हाल में अपने एक आकलन में बताया था कि भारत को पांच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने के लिए एक ट्रिलियन डॉलर के कर्ज और बांटने होंगे, यानी एक ट्रिलियन डॉलर के कर्ज का फ्लो, क्रेडिट का फ्लो बाजार में और पहुंचाना होगा। और इसीलिए हम लगातार पिछले दो साल से तीन साल से क्रेडिट फ्लो, क्रेडिट फ्लो बढ़ाना, कर्ज देना, ये बातें क्यों सुन रहे हैं? उसकी वजह यह है कि अगर आपको को पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनना है, दस या ग्यारह परसेंट की विकास दर हासिल करनी है, तो आपको बाजार में कर्ज का प्रवाह एक ट्रिलियन डॉलर के आसपास का कर्ज का प्रवाह बढ़ाना होगा।
बढ़ाना होगा।
हम कहाँ खड़े हैं? सरकार को बैंकों के तौर तरीके बदलने पड़ेंगे, कर्ज के विकल्प नए तरह से बनाने होंगे जो उन लोगों के लिए तैयार हों जो बैंकेबल नहीं है। राजामणि जैसे लोग हैं, उन्हें bank किस तरह से कर्ज दें, उनके साथ bank कितना रिस्क ले सकें, इसके सबकी प्रोफाइलिंग नए सिरे से करनी होगी। सारे नियमों में नए सिरे से बदलाव होना होगा, पूरी banking की नियमावली नए सिरे से लिखनी होगी। एक दो एक साल के भीतर, छः महीने के भीतर हमें शैडो banking सीमित होती दिखाई देगी। सरकारों के पास शायद ये सब सोचने का वक्त नहीं है इस वक्त।
समय नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल। तो देखिए आप NBFC की पूरी 360 कहानी, कहाँ से उदय हुआ, कहाँ से पैसा मिला, कहाँ गलत कर्ज दिए, कहाँ लीमन मूवमेंट आया और कैसे अब बाजार कर्ज का बदल जाएगा जब NBFC नहीं होंगे। फिर हम लोग कहेंगे एक थे NBFC. सर अब अगली बात सवाल जवाबों की। हितेश बंसल का सवाल आया है, उन्होंने ये कहा है कि आपने डॉलर की ताकत की बात कही है, डॉलर की जगह गोल्ड को विकल्प के तौर पर इस्तेमाल क्यों नहीं किया जा सकता?
ये आ, कई बार लोग ये सवाल पूछते हैं। दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं का आकार, ट्रांजैक्शंस का आकार और उसके बदले गोल्ड की उपलब्धता, बहुत सामान्य रूप से नापा देखा जा सकता है कि भारत की दुनिया में गोल्ड कितना उपलब्ध है और अर्थव्यवस्थाओं में ट्रांजैक्शंस कितने हैं। और दूसरी चीज़ ये कि गोल्ड का ट्रांजैक्शन नहीं हो सकता, गोल्ड का विनिमय नहीं हो सकता, क्योंकि करेंसी बहुत छोटे छोटे स्वरूप में भी ट्रांजेक्ट होती है, सिक्कों में और कॉइन में भी ट्रांजेक्ट होती है।
होती है।
गोल्ड के आकार, गोल्ड के, के ट्रांजैक्शन में, फिजिकल गोल्ड के ट्रांजैक्शन में, में बड़ी चुनौती है। और दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं का आकार इतना बड़ा हो चुका है, है भारतीय अर्थव्यवस्था ही तीन ट्रिलियन डॉलर के आसपास की है कि इतना गोल्ड उपलब्ध नहीं है और इसीलिए गोल्ड स्टैंडर्ड को छोड़ा गया था। तो डॉलर का विकल्प गोल्ड नहीं हो सकता। गोल्ड मुद्रा भंडारों का एक छोटा सा हिस्सा जरूर हो सकता है और वो हमेशा से बना हुआ है।
अगला सवाल सर राधिका अग्रवाल का, वो ये कह रही हैं क्या दुनिया के सबसे बड़े भूभाग वाले देश रूस को अमेरिका लंबे समय तक आर्थिक गतिविधियों से दूर रख पाएगा, जबकि फूड की क्राइसिस है और वही देश सबसे ज़्यादा फूड एक्सपोर्ट में हिस्सा भी रखता है?
ये कहना मुश्किल है क्योंकि रूस जैसी बड़ी अर्थव्यवस्था पर प्रतिबंध अभी तक कभी नहीं लगाए गए और उसका असर पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्थाएं देख रही हैं, चाहे वो कच्चे माल के तौर पे हो, ईंधन के तौर पर हो। लेकिन एक किस्म का निर्णायक मूवमेंट भी आ गया है दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं में कि रूस के साथ या रूस के बिना ये फैसला कैसे किया जाए, और ये आ, ऐसे कठिन फैसले अर्थव्यवस्थाओं को और दुनिया के नेतृत्व को लेने पड़ते हैं। अभी चीज़ें बीच में खड़ी हुई हैं इसलिए कहना मुश्किल है, लेकिन हाँ, रूस को अर्थव्यवस्था दुनिया की मुख्यधारा से बाहर करने के बड़े आर्थिक असर होंगे महंगाई के तौर पर, पर रूस की आक्रामकता को स्वीकार करने के असर यूरोप के पूरे भूगोल पर, यूरोप के आसपास के, के, आ, के लोगों पर होंगे, वो एक दूसरा। और ये ट्रेड ऑफ है, ये एक तरीके, तरीके का एक्सचेंज है जो दुनिया के नेतृत्व को स्वीकार करना होगा।
बिल्कुल, कैसा भी हो सोच समझ के, लेकिन ये रिस्क लेना ही पड़ेगा लंबे समय के लिए। सर अब बात इनकम के हिस्से पर। बाजार में चढ़ते उतरते बाजार में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव है, ऐसे बाजार में म्यूचुअल फंड वाले लोगों को जो म्यूचुअल फंड में निवेश करते हैं, लंबे समय से कर रहे हैं, वो इस उतार चढ़ाव से बहुत परेशान नहीं होते हैं। उसके बाद भी क्या उनके लिए कोई आप नुस्खा देने वाले हैं, पर्चा देने वाले हैं आज?
शुभ, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, सवाल बहुत महत्वपूर्ण है कि अगर यदि आप शेयर बाजार में निवेश नहीं भी करते, म्यूचुअल फंड के एस आई चला रखें, तो एक बात अब आपके लिए ज़रूरी है कि अब आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र के पास जाइए या खुद समझ सकते हैं तो अपना कैश स्टेटमेंट जो आपके पास आता है उसे देखिए, अपने म्यूचुअल फंड्स में वापस पलटिए, उन्हें समझने की कोशिश करिए कि क्या उनके रिटर्न बाजार के रिटर्न को बीट कर पा रहे हैं, क्या आपके पोर्टफोलियो में कोई ख़राब फंड तो नहीं पड़ा हुआ है, उसकी परिस्थिति क्या है, उसमें कितना नुकसान हो रहा है। और ये समय चूंकि बाजार एक वोलेटाइल और गिरावट के स्पायरल की तरफ जा रहा है, बाजार में तेज उतार चढ़ाव हो रहे हैं, तो ये समय है इनकम के लिहाज से अपने म्यूचुअल फंड निवेश की समीक्षा करने का, ये समझने का कि क्या कुछ म्यूचुअल फंड से चेंज करने की ज़रूरत है, क्या कुछ किस, किसी दूसरी स्कीम में जाने की ज़रूरत है। और आप अपने वित्तीय सलाहकार की मदद से और बाकी लोगों की मदद से केवल उनके रिटर्न्स ही नहीं देखिए, उनके प्रोफाइल, उनके इन्वेस्टमेंट, उनके पोर्टफोलियो को भी समझने की कोशिश करिए, क्योंकि आपकी बचत है जो उसमें लगी हुई है और एक गलत फैसले से म्यूचुअल फंड्स में हुई बचतों का बड़ा नुकसान हो सकता है।
बिल्कुल, तो कुछ नहीं करना आपको, वित्तीय सलाहकार के साथ बैठिए, अपना पोर्टफोलियो लीजिए, कैसे स्टेटमेंट आता है, भैया ये ये सिप चल रही है, कौन सी बंद करनी है, कौन सी चलानी है, कौन सी बढ़ानी है, कौन सी घटानी है, और देख लीजिए आप जिस लक्ष्य के लिए वो सिप कर रहे हैं वो लक्ष्य पूरा हो रहा है या नहीं। सर चलते चलते किस्सों के सिक्के से पर्दा और उठा दीजिए।
किस्सों का सिक्का इस बार भी रूस और यूरोप के आसपास पर एक बड़ा दिलचस्प वाकया जो हम किस्सों के सिक्के में इसको बताएंगे कि यूरोप और नाटो अपने अपने प्रभाव क्षेत्र में विस्तार के लिए स्वीडन और फिनलैंड को अपनी तरफ ला रहा है। स्वीडन और फिनलैंड यूरोप की सदस्यता के लिए अर्जी दे चुके हैं, पर उसी यूरोप में एक बहुत बड़ी अर्थव्यवस्था है जर्मनी, जो रूस से अपने रिश्तों के लिए नाटो की एकजुटता को भी खतरे में डालती रही है। और जब तक जर्मनी रूस से तेल और गैस की आयात का इंपोर्ट बंद नहीं करेगा, पुतिन की आक्रामकता खत्म नहीं होगी। तो क्या है जर्मनी और रूस के ऊर्जा रिश्तों का इतिहास, जिसने लगभग हिटलर और रूस के के रिश्तों का सबसे खराब दौर होने के बाद भी क्या किया जर्मनी के के आ, मा, की सरकारों ने बीते कुछ दशकों में, कैसे अमेरिका के तीन या चार बड़े राष्ट्रपति जर्मनी को समझाते समझाते परेशान हो गए, लेकिन जर्मनी ने रूस के साथ अपने ऊर्जा संबंधों को लेकर कोई जोखिम नहीं लिया। इसका बेहद दिलचस्प किस्सा आप इस बार देखेंगे किस्सों के सिक्के में।
बिल्कुल, तो इस बार भी किश्त रूस से ही जुड़ी हुई है, जर्मनी से जुड़ी हुई है। सर बहुत शुक्रिया आपका अर्थात के लिए, तमाम सवालों के जवाब के लिए। आप लोगों का भी बहुत शुक्रिया Economicom में बने रहने के लिए। कल शाम को आपसे सात बजे मिल रहा हूं मनी सेंटर लेकर, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार।